वेल्कम बैक डियर स्टुडेंट्स इस वीडियो में हम कम्प्लेट करेंगे प्रैक्टस सेट 5.2 का क्वेस्टिन नम्बर 12 और क्वेस्टिन नम्बर 12 में हमको दो पॉइंट्स गिवन है पॉइंट A और B जिसके कॉडिनेट हमको अल्रडी मेंशिन कियो है पॉइंट A का कॉडिनेट है 20,10 और पॉइंट B का कॉडिनेट है 0,20 वे हैं टो फाइंड आउट दो कॉडिनेट्स अप दो पॉइंट्स विच डिवाइड दो लाइन सेग्मेंट A, B इन्टो फाइफ कॉडिनेट पार्ट्स हमको उन पॉइंट्स के कॉडिनेट फाइंड आउट करने है जो कि लाइन सेग्मेंट A, B को फाइफ एक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहे है जो हम पहले तो लाइन सेग्मेंट A, B डिवाइड कर लेते यह हमारा लाइन सेग्मेंट A, B इस लाइन सेग्मेंट A, B को कुछ पॉइंट्स है जो कि फाइफ एक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहे है So 5 equal parts में divide करने के लिए Line segment AB के in between At least हमको 4 points required है So 4 points हम consider करेंगे 1 point, 2nd point This is 3rd point और यह है 4th point With the help of this 4 points Line segment 5 equal parts में divide होगे So 1, 2, 3, 4 and 5 अभी जो 4 points हमने लिए इनको Name assign कर लेते हैं यह point P है This is Q, this is R and this is S मतलब A, B Line segment AB को यह जो 4 points है P, Q, R, S यह 5 equal parts में divide कर रहे हैं देखें, equal part है that means AP is equal to P, Q is equal to Q, R is equal to R, S is equal to S, B यह all 5 जो parts है, इस line segment है उन सबका values के हैं सेम है That means अगर यह 5 है तो हर line segment का है जो part है 555 है So, अगर हम ratio calculate करेंगे So, यह 1 होगा This is also 1, 1, 1, 1 That means यह पूरा का पूरा जो parts है यह सबका अगर ratio निकलेगा तो this is 1, 1, 1, 1 यह सारे parts क्या है 1 is to 1 is to 1 is to 1 अब हमको find out करना है P, Q, R, S के coordinate देखे, इसमें हमको point A का coordinate given है point A का coordinate है 20, 10 and point B का coordinate है 0, 20 और यह जो point हमने in between consider किये है इसके coordinate हम assume करेंगे point P का हमने assume किया यह हमारा X1, Y1 point Q का coordinate है X2, Y2 point R का coordinate है X3, Y3 and point S का coordinate है X4, Y4 हमको P, Q, R, S इन all four points के coordinate find out करने है इसमें so first of all हम focus करेंगे point P के coordinate पर देखो इस diagram को हम recreate करेंगे यह है line segment A, B जिसका coordinate है 20, 10 and point B का coordinate है 0, 20 अब इसके in between एक point है कहीं पर यहां पर है P जिसका coordinate लिए हमने X1, Y1 अब देखे point P A, B को 1 is to 4 में divide करते है अब यह कैसे है 1 is to 4 देखे जो first हमारा diagram है A, B point P यहां पर है तो P से A तक 1 है P से A तक 1 and P से B तक it is 1 plus 1, 2 plus 1, 3 plus 1, 4 that means P से A 1 है और P से B क्या है 4 that means point P line segment A, B को 1 is to 4 में divide कर रहा है so हम assume करेंगे let point P जिसका coordinate है X1, Y1 divides line segment A, B in 1 is to 4 1 is to 4 के ratio में divide कर रहा है इसको so 1 is to 4 के ratio में divide कर रहा है so to find out the coordinate of the point P we can use the section formula so by section formula section formula according to point P का जिखिए जो X coordinate होता है हमने first video में है जितने भी formula इस chapter के वो cover किये हुए तो इस formula को मैंने diagrammatic representation भी दिया हुआ है कि diagram के थूँ कैसे याद रख सकते अब उसको देखेंगे तो आप easily इस diagram में section formula apply कर पाएंगे सो देखिए X coordinate जो होगा P का वो है X1 अब देखिए diagram के help से formula कैसे अपला होगा ये तो 1 into X coordinate that means 1 into 0 plus this 4 into X coordinate that means 4 into 20 divide by denominator में आता है जो ratio है उनका addition that means 1 plus 4 आएगा यहाँ पर अब इसको हमको simplify करना है तो 1 into 0 होता है 0 और 4 into 20 होता है 80 तो यह हो गए आपर 80 divide by 5 जीरो प्लस 80 इस again 80 divide by 5 अब 80 को 5 से divide करेंगे तो 5 से आप देखो normally अगर आपको divide कर सकते हो तो 5 बज़ा 5 होता है और remaining जो बज़ गया है 4 4 और 0 हो गया 40 तो 5 के टेबल में 40 आता है 5 एड़ जा गलत हो गया ना 6 आएगा कैसा होगा है अच्छा 3 बज़ गया अच्छा 3 बज़ गया बज़ गया एगट करना बढ़े 80 को 5 से divide करेंगे तो 5 बज़ गया 5 होता है और बज़ गया 3 3 और 0 होगे 30 तो 5 6 आ 30 है that means 80 को 5 से divide करेंगे तो मिलेगा हमको 16 so x1 का value है 16 और वैसे भी 16 5 से 80 होता है अगर 16 का table आता है तो आप directly इसको divide कर सकते हैं अब देखिए point p का x coordinate हमको मिल गया that is x1 अब point p का y coordinate हम find out करेंगे so point p का y coordinate है y1 is equal to again हम diagram के help से formula apply करेंगे so 1 into y coordinate देखिए opposite वाला जो ratio है उसके opposite वाले coordinate से multiply होता है so 1 into y coordinate और this 4 into y coordinate so 1 into y हो गया 20 plus and this is 4 into 10 4 into 10 divide by 1 plus 4 जो ratio जो जो होगे जो ratio से उनका addition लिखा जाते है नीचे तो 5 1s आप 5 होता है 1 बच गया 1 और 0 होता है 10 जो कि 5 के table में 5 2s है या फिर 12 5s अभी होता है 60 तो अब divide करोगे तो आपको 12 मिल जाएगा that means y 1 means है y coordinate of the point P so point P के x and y coordinate हमको मिल गए x coordinate है 16 and y coordinate है 12 name it as it is 1 अब हम target करेंगे next point को देखिए हमने P find out कर लिया अब target करेंगे Q पर so again हम लोग इस diagram को recreate करेंगे line segment A, B A का coordinate है 20, 10 and B का coordinate है 0,20 और A and B के in between somewhere Q अब है point Q say A तक का जो distance this is 1 plus 1 it is 2 and point Q से B तक जो it is 1 plus 1 plus 1 that is 3 that means point Q line segment A, B को 2 is to 3 में divide कर रहा है point Q divides the line segment A, B inner ratio 2 is to 3 so point Q का जो coordinate है वो अमने लिया था X2, Y2 so we will write let Q जिसका coordinate है X2, Y2 divides line segment A, B inner ratio 2 is to 3 line segment A, B को point Q 2 is to 3 में divide कर रहा है so again हम लोग section formula का help लेंगे so by section formula point Q का जो X coordinate है that means X2 उसका value होगा ये 2 इसके opposite वाले coordinate से multiply होगा और ये 3 इसके opposite वाले coordinate से so we are finding the X coordinate so you have got 2 into X coordinate or 3 into X coordinate so 2 into 0 is 2 into 0 plus this 3 into 20 divide by denominator में we have to write the summation of the ratio that means 2 plus 3 it is 2 plus 3 तो 2 into 0 0 होगा और 3 into 20 होथा है 60 divide by 5 0 plus 60 is 60 divide by 5 अब 60 को 5 से divide करेंगे तो 12 आएगा that means X2 जो है उसका coordinate मिल गया हमको point Q का X coordinate मिल गया है हम find out करेंगे point Q का Y coordinate so point Q का Y coordinate है Y2 again same way 2 into Y coordinate that means 2 into 20 plus 3 into इसके opposite वाले Y coordinate that means ये 3 into 10 divide by 2 plus 3 so 2 into 20 is 40 plus 3 into 10 is 30 divide by 5 अब 40 and 30 दोनों को add करेंगे तो होता है 70 70 को 5 से divide करना हमको so 5 1 जा 5 होगा 2 बजजा एगा 20 हो गया 1 5 4 जा that means हमको Y2 का value मिल गया है 14 so Y coordinate of the point Q is 14 therefore point Q का जो coordinate है X coordinate है 12 and Y coordinate है 14 15 अब we target करेंगे next point को जो की point है हमारा R point R के लिए हम diagram draw कर लेंगे so point R होगा again हम diagram draw करेंगे तो line segment A B अब line segment A B के in between है point R अब R के left में जेखेंगे R के right में 1 plus 1 it is 2 point A का X coordinate 20 और Y coordinate 10 ये given हम को point B का coordinate it is 0 20 20 point R के coordinate हम ने यहाप assume किये हुआ X 4 Y 4 अब point R के coordinate हम find out करेंगे सबसे पहले दो लिखेंगे let R जिसके coordinate हमने assume किये है point R के coordinate हमने assume किये हुए X 3 Y 3 So यहाँ पे हम लिखेंगे X 3 Y 3 यहाँ पे भी होगा point R का coordinate X 3 Y 3 Let point R divides line segment A B in 3 S 2 2 line segment A B को 3 S 2 2 मे divide कर रहा point R Again हम section formula apply करेंगे और section formula के help से point R का coordinate find out कर पाएंगे so by section formula by section formula अएंगे according to point R x coordinate that means x3 it is equal to 3 into 0 and 2 into 20 so हो गया 3 into 0 plus 2 into 20 divide by denominator में आएंगा 3 plus 2 so 3 plus 3 into 0 is 0 plus 2 into 20 is 40 divide by 5 अब ये 0 plus 40 is 40 divide by 5 अब 40 को 5 से divide करेंगे तो 8 आएगा so x3 का value हमको मिल गया है 8 x3 is 8 x3 means x coordinate of the point R अब same way हम find out करेंगे point R का y coordinate और point R का y coordinate है y3 अगें same हम 3 into since we are finding the y coordinate तो यह होगा 3 into y coordinate that means 3 into 20 plus 2 into 10 so यहां पे लिखेंगे 3 into 20 plus 2 into 10 divide by 3 plus 2 यह गें 3 into 20 is 60 plus 20 divide by 5 60 plus 20 is 80 divide by 5 अब 80 को 5 से हमको divide करना है so इसको divide करेंगे तो 5 बंज 5 और 8 में से 5 निकल गया तो 3 बज़ गया 3 और 0 हो 30 so 5 6 that means y3 का value हमको मिला है 16 y3 का value है 16 therefore point r का जो coordinate है हो है 8 comma 16 this is 3 and the last point s का हमको coordinate find out करना है जेखे point जो s है same way हम find out कर सकते कि point s लेंगे तो यह होगा 4 और यह होगा 1 that means point s a b को 4 is to 1 में divide कर रहा है यहा फिर एक और चीज़े की हम देखे r and b यह s जो है r and b के exactly middle में अब हमारे पास b का भी value है और r का भी value है तो r b का midpoint s अब midpoint formula से भी हम लोग s का coordinate find out कर सकते हैं कि यहां पर है r and this is b और इसके exactly middle में है s r का coordinate x3 y3 जो की हमने find out किया यह है 8 comma 16 and point b point b का coordinate है 0 comma 20 और s जैसा कि हमने assume किया हुआ कि x4 y4 this is x4 y4 यहां पर s जो है r b का midpoint that means point s क्या कर रहा है r b को bisect कर है so point s let point s जिसका coordinate है x4 y4 it bisect bisect line segment a b sorry a this is not a b this is not a b this is r b line segment r b ko bisect कर रहा हो abh r b ko bisect कर रहा है so we can use the midpoint formula to find out the coordinate of the point s therefore by midpoint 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 formula midpoint formula yow point s kya x coordinate hai that is x4 it is equal to midpoint formula के according to जो S का X coordinate होगा इन दोनों के X coordinate के addition को 2 से divide करने भी मिलेगा that means जो line segment है इस line segment के end points के coordinate का average होता हो that means 8 plus 0 divide by 2 तो जाएगा 8 plus 0 divide by 2 अब इसको simplify करेंगे तो 8 plus 0 होता है 8 और upon 2 solve किये तो आगया है 4 that means X4 का value है 4 X4 means X coordinate of the point S same way point S का जो Y coordinate है that is Y4 R N B के Y coordinate का average होगा that means 16 plus 20 divide by 2 16 plus 20 divide by 2 इन दोनों का plus किये तो हो गया 36 divide by 2 और 36 को 2 से divide करते हैं तो 18 मिलते है हमको that means Y4 का value है 18 therefore point S का जो coordinate मिले हमको point S का coordinate है 4,18 4,18 इस question में हमको find out करना था P, Q, R, S जो की line segment A, B को 5 equal parts में divide करते हैं उनके coordinate so first point P का coordinate हमको मिला 16,12 second point Q का coordinate 12,14 and the third point R जिसका coordinate है 8,16 and point S जिसका coordinate है 4,18 हलो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज हमारे चैनल को like, comment and subscribe करना मत भूलिए और ये मोटो लेकिन subscribe करने के लिए subscribe का button कहा है ओ, sorry गलती से mistake हो गई ये ना दोस्तों हमारे YouTube पेज़ बेल आइकोन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे हर वीडियो की सूचना ने सके